हेलो फ्रेंड मैं अमित कुमारा और आज किस वीडियो मैं आपको बताने वाल हूँ कस्टम राबोट हेडर टेग सेटिंग ब्लॉगर में कैसे करते हैं और यह क्यों इंपोर्टेंट होता है अगर आप कोई भी कॉंटेंट लिखते हैं अपनी ब्लॉग वेबसाइट में और स गूगल में सर्च कर रहे हैं तो यहां पे सर्च कर रहा हूं ओपें नहीं कर रहा हूं तो आप देख से कुछी इस तरह से डाटा हैरा रहे पूरा यृऑरल वेबसाइट का नामसी सर्च कर लिया पिर भी नहीं humanophone क्या कमी है और कहां से ये ठीक होगा कैसे ठीक करना है और कश्टम राबोट हेडर टैग सेटिंग कैसे किया जाता है आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूं अगर आपकी वेबसाइट ब्लॉगर पर है तो ये वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो अब्लेट सबसे पहले आपको मिलें और चोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि स्वीडियो को ज्यादे लाइक की जिए गल देखिए अबर यहां पर सेटिंग टापनी हों तो वीडियो की अब देखो गए इतना पोस्ट लिखने के बास ते फिर भी नहीं आ रहा है और यहां पर डिसेबल दिखा रहा है यह इनेबल करके रखेंगे यहां पर सेटिंग गलती कर दिये हैं आप यहां पर देखोगे है default for post end page अब इहां पर no index कर दिए तो इंडेक्स ही नहीं हो रहा और आप मैं आपको यहां पर webmaster tool में जा के दिखा देता हूं यहां पर webmaster tool में गये साइट में pointer संमिट और पिन का सब्मीट दिखा रहा है यहां पे URL आप चेक कर सकते हो 42 URL है तो अभी हमको विवर्प पोस्ट इहलुर हो अभी हमारा जिटना भी पॉस्ट है यहां पे दिखा देता हूं भी विवर्प जान ओप लंप करते हैं कि इन्डेक्स सैक्तों यहां पर आप देख सकते हो यह वालेट पर यहां आप देखिए जो इंडेक्स हुए है इंडेक्स हो गए है यह गूगल में नहीं आ रहा है आप देख सेकतो है तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप कैसे ठीक करेंगे देखिए सबसे पहले आपको करना कि आप आगर प्रापट तरीके से जो वैबसाइट का उब टाल रहा है कर रहा है और नहीं कर रहा है तो यह यह बारल ला गये मद कली करना और Wealth copy कर देना hemp आपको देखना भाट मतलब की इंडक्स नहीं हुए तो आपको करना कैसे है इंडक्स मै आपको बता रहूंगा करना है अगर आप्लूच्ट लॉटो पहले टार ज्याच हो जाएगा इंडिक्स हो जब करेंगे तो आसानी से कर सकते हैं और कोई दीकत नहीं तो यहां पी सेटिंग पे जाना है और यहां पे custom और reality प्लिक करके च्क लिक कर के यहां पर कुछ सेटिंग मैं आपको बता देता हूं उसको follow कर लेजीए का और असानी कर देंगे दख्योत सबसे पहले आपको दिखेगा इनेबल कषटम रावुट अश्व लिगत है आपको यह कर देना यह कर देना है उसके बाद से होम-पेज में जाना है होम-पेजक कर जो Sylring and और यहां पर no deep, यहां पर कर देना है, जो लिखा है, ठीक है, उसके बसे archive होगा, यहां पर search page पर आपको जाना है, second जो option है, और यहां पर no index पर करना है, और no index और यहां पर second वाले पर, अब friend, यह वाला important है, बहुत ही ज्यादा important है, आप देख सकतों, यहां पर default for post and page, यहां यहां पर no index है, जबकि आपको करना कहा है, देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, यहां पर no index से हटा देना है, और आपको all पर no dp पर रखना है, और यहां पर save change पर click कर देना है, और फिर आप try किजिएगा, आपके सारे post index होंगे, गूगल में search में आएंगे, और आपकी website जो भी content लेखेंगे वो index होगा, और गूगल में search में आएंगे, और आप इस से जोए कि search से ट्राफिक भी ला सकते हो, जो user search करेंगे, तो यह एक छोटा सा वीडियो था, ब्लागर का custom robot header tag setting कैसे करते हैं, तो अगर आपको समझ में आई हो, तो प्लीज वीडियो को like share किजिए अपने दोस्तों के साथ, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,